Hi guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing so well. आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी french frys कैसे बनाते हैं। ये सेम टू सेम मैकडी वाले french frys जैसे ही होते हैं और इसे बारिश के मौसम में खाने का मज़ा तो कुछ और ही है। इस टाइम में आप बाहर से खा नहीं सकते तो घर पे ही बना लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आलू को छील लीजिए और पानी में डाल लीजिए। एक आलू को लेके इस तरीके से इवनली चार टुकड़े कर लीजिए। चार टुकड़े करने के बाद इसे इवनली पीसेस कर लीजिए और लास्ट के दो जो पीसेस हैं, ये दो पीसेस जो है मैकडी में डाले नहीं जाते हैं क्योंकि जब आप इसे फ्राई करते हो तो वो जल जाते हैं। तो बीच के जो तीन पीसेस हैं इन्हें डाला जाता है और ये इवनली फ्राई होते हैं और इसका कलर जो है एकदम सेम टू सेम रहता है। तो यहाँ पे हम घर पे बना रहे हैं तो सारे पीसेस को हम डाल लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आलू को कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक अच्छा सा ट्रिक भी बताती हूँ। आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च रहता है जिसकी वजह से आलू जो है सॉफ्ट बन जाता है जब हम फ्राई करते हैं। इसीलिए आप जैसे ही आलू को कट कर लें, इसे दो से तीन बार अच्छे से वॉश कीजिए और इसे मैंने इवनली कट किया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक बाउल में पानी चढ़ा के रखा है। इसे हाई फ्लेम में मैंने पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दिया था। तो पाँच से दस मिनट के बाद इस गर्मा गर्म पानी में आलू को डाल लीजिए। आलू डालने के बाद करीबन पाँच मिनट के लिए इसे अच्छे से बॉईल होने दीजिए। अब इसमें से एक पीस लेके इस तरीके से चेक कीजिए और चाकू बहुत ही ईजीली अंदर चली जानी चाहिए। तो इस तरीके से करने के बाद इसे आपको एक छन्नी में डाल के छान लेना होगा। तो ये जो प्रोसेस है हमें सिर्फ पाँच मिनट में कंप्लीट करना होगा। छन्नी में डाल के पानी से सेपरेट करना होगा। जैसे ही आप सेपरेट करते हो डायरेक्टली लेकर जाके आपको फ्रिज में रखना होता है गर्मा गर्म। तो इसे आपको करीबन तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज़र में रखना होगा और तीन से चार घंटे के बाद तेल चढ़ा लीजिए। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें डाल दीजिए ठंडे ठंडे आलू फ्रिज में से डायरेक्टली निकाल के आपको डालने होते हैं। इस तरीके से डालने से आलू के ऊपर बहुत ही अच्छी सी लेयर आ जाती है और इसके वजह से ये बहुत ही क्रंची बनते हैं। तो अब 10 मिनट के लिए इसे बिल्कुल भी स्टर ना कीजिए। स्टर करने के लिए आपको 10 मिनट रुकना पड़ेगा और 10 मिनट के बाद इसे अच्छे से स्टर करने के बाद फिर से 5 मिनट के लिए आप रुक जाइए। इसके ऊपर एक अच्छे से कलर फॉर्म होने तक आपको इसे बिल्कुल भी नहीं निकालना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो छोटे-छोटे पीसेस हैं वो बहुत ही जल्दी ब्राउन हो रहे हैं, इसीलिए मैकडी में आपको छोटे-छोटे पीसेस जो है बिल्कुल भी दिखाई नहीं देंगे, बहुत ही लंबे-लंबे वाले french frys दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं french frys का कलर बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन आ चुका है और ये काफ़ी क्रिस्पी दिखाई दे रहे हैं। तो अब हम एक टिश्यू पेपर के ऊपर इसे निकाल लेंगे। तो इसे मैंने टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लिया है। अब इसे हम सर्व करेंगे थोड़ा सा नमक डाल के और हमारे french frys जो है बिल्कुल बन के तैयार है। तो इसे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हो ये जो लेयर फॉर्म हुई है बाहर की साइड, ये बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर बहुत ही सॉफ्ट है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसे इसी तरीके से सॉस के साथ सर्व कर लेंगे। ये काफ़ी टेस्टी और डिलीशियस बनता है। बारिश के टाइम पे तो खाना बनता ही है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। अगर आप कोई भी रेसिपी ट्राई करते हैं तो इंस्टाग्राम पे शेयर कीजिए। Thank you so much for watching. Until then take care, bye bye.